असलाम अलेकूम विवर्ज आज जराना अज इसलाम भै को लोग इसलाम भी आज कि था में देपे आए लंडा बाद लटीफबाद तो लुनी समसटा इच लंडा बाद लग दे जुम्ह बादार भी अखेनें ते अज देख दे होता किने क्या क्या चीजां पें दे तो कोई द यह जीज़ खानी चाहिए सिछवन मुझई को लाद कि इसकी तो कह रहे हैं तो क्ष़एधिय लगतार खानी चाहिए लगतार खानी चाहिए जाकर आफान बार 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 कहता है कि यह चीज़ैं खाए तो माशा आलला मिलते हैं चल्ला आपको नेक्स विलाग में दौा में याद रखना यूट्यूब चैनल भावलपूर लेजेंड को सब्सक्राइब करें फीस्बुक पेज को फालो किया करें लाइक किया करें और मेरी वीडियो को जादे से जादे से जादे शेयर किया करें अल्ला आपिस असलाम आलेकम वीवर्स आज जरहना असा स्रेकी एज विलाग बढ़ेने हैं जी आज अज सल्मान अलेक चोटी जी बैट लग ये शर्त लग या नहीं कि सामने देख इनो गन्ने दे जूस आला आया खड़े सल्मान को आकेमी के डू मगे वड़े गन्ने दे जूस ते पीवड़े नहीं कि मैं पीवेसा अगर ना पीस अगया तक गन्ने दे जूस ते पैसे चार मग्या दे पैसे ही नहीं को लो गिन्सों पीखिते हैं कि इस लगल की अगर फिर पीए था ना पीज़ किया दो पोला अगर पीजा था त्री है निए देखी जानु रखना चुल्ट आँ जूस बढ़ मेने नियों और देखें मेने और जोना बढ़ आतूँ एसलाम आलाइकम विवर्साँ आज मैं आपको दिखा रहा हूं। हमारे एक भी दोस्त है ठाक ठरिमरान्थ साथ दोने शिरो दॉर ऐसे कर वह सुने कैप तो कर अब आक पो एक कर कर वार요 को चांप सुने दुरों मेंanza वह इांशाया Say और वक्त के साथ साथ पनासीक भी जाता है उसको दे काम सुरू करने से पहले कुछ मालूमात ज़रूर लेनी चाहिएं कि अगर टक्टर रिप्रान ज़रू की है तो आज की तो दिखाते हैं आपको कि आज का खाना क्या है और इसमें क्या कुछ हैं शामिल तो आएं आपको दिखाते हैं आपको दिखाते हैं अब ये खान जो है ना बौल में डालके आया है अब देखते हैं कितने गराम निकलता है अलब ये काफी सारे जादे निकलाए ये ये आज तो चैलेंग आर गाप ने आपका तजर्बा अब अब तो फेल हो गया है ना अब तो आप 100 और कुछ ग्राम यानि के आप ने जादा डाला है वजन में तो मैं यानि के चैलिंज इत गया ऐसे है ना तो नेक्स चैलिंज पिर कभी करेंगे कोई और चीज जब लूँगा ना फिर कोई और चैलिंज लेंगे यह तो तेके प्लेट त्यारो के आगी है तो इसको टेस्ट करते हैं और आपको बताते हैं आप यह तैयार हो गया है अब निकाल रहा है जान देखें कैसा सुनैरी कलर निकला आए यह थोड़ी देर इसमें रखेंगे जो गी है वो निकल जाए गया उसके बाद इसके बाद य चालीस रपे और ये गोभी 20 रपे मतर 20 रपी यह 30 रपे किलो यह 40 रपे अच्छा यह जो है चाचा ने 40 रपे लगाय हुए है बजार मार्कीड में आप चले जाएं आपको 50 60 रपे किलो के हिसाब से देंगे इनों इनका रेट भी देख लें आप बजार का रेट देख लें और यहां का देख लें यह 20 रपे किलो यह बजार में 30 रपे किलो मिल रही है यह 50 60 रपे किलो दे रहे हैं पालक भी है का मूली भी है और यह शलजम भी है पालक 15 रपे किलो है और बजार में 20 रपे किलो दे रहे हैं आप यह देखें यह बजग की उमर देखें चाचा आप सब्जी के रेडी लगाई हुए आपको चाहिए कि आप ऐसे ही बंदों से सब्जी लिया करें ताकि उनकी मदद भी हो जाए और वो अपने बच्छों को अपना हलाल रिस्क हलाल खिला सकें तो चाचा यह एक सलाद के लिए मूली लेनी है इसको तोलें आप सना भी जा मोट से बनने का यह तक्रीबन तीन पाओ है ना अलग आदा किलो तीस ग्राम अच्छा चलो माशाला अब वैसे आप यह बंती कितने की थी माशाला चाचा कह रहे हैं कि आप सिर्फ दासरवेगी दे दे दें तो कहने का मकसद यह है कि विवर्ज आपने ऐसे ही लोगों से लेने हैं और ताके वो अपने बच्छों का रिस्क यह किलो ले रहे हैं एक किलो खिरा भी दे दें चाचा खुद तोलने हैं चुरासी साल की उमर में चाचा सबजी बेच रहे हैं और इतनी ठंड है आप देख सकते हैं कि यह देखें धूप कहीं से भी नहीं नजर आ रही नहीं निकली दोप और बारा बज़े का टाइम है माशालला सुबा सुबा का टाइम विवर्ज बहुत यच्छा वेदर विवर्ज चाय पी ली है और संदी को इंजोए कर रहे हैं तो आपको दिखा रहे हैं बावल पूर में ठंड का गाज हो चुका है तूंद का गाज भी हो चुका है गर्म गर्म चाय और सर्दी का मौसम कोशिच करते रहते हैं देखते हैं कि इसको चुए कुमार पाते हैं यानि पामियाब होते हैं यानि तो पहले दो चुछ दफ़ा कि मैंने चुए कुमारा है यहीं पर ही है यहां को दिखा रहा हूं मैंने दो फूट कड़ा खौद लिया है नाम और निशान कुछ नहीं है तो प्राही करते रहते हैं प्राही करते हैं यहीं है